Hello welcome back GCC academy, मैं रमजान सर। दोस्तों बिहार यूनिवर्सिटी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं पार्ट वन के session 22 से 25 और session 21 से 24 part 1 प्रमोटेड exam दे रहे हैं आप लोग। फिलहाल एग्ज़ाम जारी है, यानी कि एग्ज़ाम हो रही है बिहार यूनिवर्सिटी का। तो आप लोगों के आप लोग इसमें से सवाल पूछ रहे थे, कमेंट कर रहे थे कि सर एक तारीख वाला और तीन तारीख वाला जो कैंसिल हो गया है वो पेपर, तो उसका अब Exam कब होगा? ठीक है, वो हमारा पूरा जो है ना, किसी किसी को तो ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि पेपर वन और पेपर टू क्या होता है। एक पेपर कैंसिल हो गया तो सोच रहे हैं कि वो पूरा अब ख़त्म हो गया Exam, अब सिर्फ Subsidiary का देना है और बाकी जो कैंसिल वाला है वो आगे देना है। अगर इस चक्कर में रहोगे ना, इस चक्कर में तो आपका Exam छूट जाएगा, समझे। देखिए आपका पेपर कौन सा कैंसिल हुआ है, जो एक तारीख को पेपर वन था और तीन तारीख वाला जिसका Exam था, तो पेप एक तारीख को पेपर वन था और तीन तारीख वाला ग्रुप का जो है ना Exam था पेपर वन था, और एक तारीख वाला का पेपर टू था छः तारीख को था। तो अगर एक तारीख को आप Exam देते तो दूसरा पेपर जो है आप छः तारीख को देते, तो छः तारीख को देते, ठीक है। और तीन तारीख को जो पेपर वन था वो दूसरा पेपर सात तारीख को देते। तो एक वाला जो कैंसिल हो गया है तो वो कैंसिल वाला पेपर Subsidiary के बाद होगा, एमआईएल के बाद होगा, यानी कि आपको इक्कीस बीस तारीख को होगा पेपर वन का Exam, एक तारीख वाला जो एक तारीख को होने वाला था बीस तारीख को होगा, ठीक है। पेपर टू होगा जैसा कि डेट था, जैसे एक तारीख वाला का पेपर टू कितना, पेपर टू जो है छः तारीख को है, तो छः तारीख को पेपर टू है। पेपर टू ऐसा नहीं कि वो पूरा कैंसिल हो गया, पेपर टू आपको देना है। यूनिवर्सिटी का गेस्ट पेपर खरीदे है तो आपको दो गो ऑनर्स का पेपर दिया होगा, पेपर वन और पेपर टू दिया होगा। याद रखिए, मौका मिल गया पढ़ने का। बहुत सारे इसमें डाउट में पड़ गए हैं कि एक कैंसिल हो गया है तो हमारा वो भी कैंसिल हो गया है, अब सीधा Subsidiary का देंगे, लेकिन पेपर टू छूट जाएगा तो सब जो है ना लेने का देनी हो जाएगा, समझे। तब पेपर वन कैंसिल हुआ है, पेपर टू नहीं हुआ है। पेपर टू एक तारीख का जो है ना, एक तारीख वाला पेपर टू कब था, छः तारीख को, तो छः तारीख को पेपर टू है, छः तारीख को पेपर टू दीजिए। और तीन तारीख वाला का पेपर टू सात तारीख को है, तो सात तारीख को यानी कि सात जुलाई को आप पेपर टू दीजिए, समझे। उसके बाद जब आप ये हो जाएगा पेपर टू तो फिर Subsidiary का Exam होगा, Subsidiary का होगा जैसा डेट है उसको होगा। उसके बाद जब Subsidiary जब खत्म हो जाएगा तो फिर पेपर वन एक बीस जुलाई को होगा एक तारीख वाला को, और जिसका तीन तारीख का Exam होने वाला था पेपर वन उसको इक्कीस जुलाई को होगा, समझे। ये डाउट है, समझे। तो ये डाउट था तो बतला दिए, क्लियर हो गया है ना। अब तो किसी तरीके का डाउट नहीं होगा। तो बस आप लोग वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए होंगे तो। सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि इस पर हमेशा यूनिवर्सिटी का अपडेट मिलती रहती है, समझे। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और किसी तरीके का अगर डाउट होगा ना तो हमें हमें कमेंट कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में हम आपका रिप्लाई करेंगे। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।